अथी नहीं हुई और क्या टेटेटल शेंटर बनाया ही नहीं गया और बात में अकर उस पे चर्चाए हो रही है हमें दिख रहा है कि उस पे चर्चाए हो रही है और हमसे रोकुबिंस मान रहे हमसे अरे पूरी हिस्ट्री देखो हमारे जो आप दादाए है वायथ हम अच्छता हम हमारोibl हमारो चाहर मिनार हम जबन कुम आ है और हम किटिगेशन Ugh सबस्क्राइब इस्नाम का फूच्छा थो बहुत बना है। मोधी जी आप हमसे हमारी फाइले मंगते हैं पहले आप अपनी डिगरी तो लाके बताईए और मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरे घर की मेरे पूरवजों की फाइल उस चोर ने चोरी की है जिसने आपके हां से रफाइल की फाइले चोरी की थी इस भर में दिंगा दंगा और हिंसा ये करवा रहे हैं ये आरे से इसकी चाल है मुसल्मानों को परबाद करने के लिए बदनाम करने के लिए और हम सबको आज नहीं तो कभी नहीं कभी हम आवज नहीं उठा पाएंगे हम जो जब 370 लगा कश्मीर पे हम तब भी चुप थे जब बाबरी मस्जिद का फैसला हिंदो के हक में हुआ हम तब भी चुप थे लेकिन अब अगर हम चुप रहेंगे तो हम कहीं के नहीं रहें है वो पूरी जिन्दगी डॉकुमेंट दिखाने के लिए लाइन में लगे रहेंगे चलिए सावीत्री की बेटी हूँ फातिमा शेक मेरी मा है बनवा दो कागस मुझे मेरी मा के अगर दिलवा सकते तो टीजी दिलवा दो क्षाला खाली कर दो वह वह शाला सावीत्री बाहीन फातिमा शेक में बनवाही ती शाला वापस करोंगे जोली लेकर निकलोगे ये लाधिटी कररोंगे जोनी लेकर निकलोगे या लाठी चाज करवाओगे मुत्य से भटकाओगे फिर देश में दंगा करवाओगे नारे लगाते बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इस पावल में कैसे बेटी बचा पाओगे और कैसे बढ़ा पाओगे जोटे सही पर आप तो हैं हम पर हुक्मरा, क्या हुआ जो है, आप तो हैं हम बारे पास्षा, ये मैं उनके लिए बोलना चाहूंगी मोदी और अमिश्या जी के लिए, या तो हूंगे जिंदा में, या मिलेंगे मुपतल में, भुजदिलों की महफिल में हम नजर ना आएंग इन कलक्व जिंदा पर हुआ हैं हमारा इंडिया एक सेकुलर कंजी है, फस्ट आप अमिश्या जी एड़ मिस्टे मोदी जी, वाट व्ट वीस्टे में चाहते क्या हो आप लोग, आप लोग बोल रहे हों कि ये कंट्री में जू सालों से, जिनके माबब, जिनके दादा, दा यहां रहते हैं, उनको निकालना चाहते हो, और आउट अप कंट्री के जो लोगत है, आप उनको इंडिया में पुला कि उनको सिटिसेंशिक्ट होगे, बतब यह लॉजिक क्या है, और एक तरफ को आपकी पार्टी क्या कर रही है, यह आपको बतने है, अंभिशा जी कहते है, अभिशा जी कहते है, NPR आहिए, फिक है, नरेंद्र म उजी जी कहते है, NPR आहे है, जिससे कोई भी नहीं है NRC का, यह कलिःरली डोक्यूमेंट में है, कि NPR का NPR जो है, वो NRC का फर्स आप है, और आप लोग पहले से थापर, NPR के जो Här तो को सिटकशन ने, वह आप लोग इसमें सबसे जादा गरीब लोग एफेक्ट होगी तो मेन इंका मोटीव है के महेंगाई अनिम्प्लॉइमेंट को छुपाना और यह आपस में लड़ाना चाहते है जाए वाला है तो अपकर इसकी पुस्ता भी कहा तक, सोचता भी कहा तक, उसके हाथ लिमित कहा तक होती सोच जाता है जाता है तो स्कूल में बच्चों को पढ़ाया जाता है तो वो रूल्स जो 26 ओफ नमेंबर 1949 में बनाए गए उस रूल्स को क्यों नहीं फॉलो किया जा रहा है इस रूल्स में अब यहां पे बाबरी मस्जित हमको नहीं मिली तो क्या हम अब खामुश बैच जाएंगे हम अपनी एनर्सी और एनर्सी और सी एका विरोध करते है और इसके अलावा 500 साल पुरानी जो हमने बाबरी मस्जित के काख़़ग बताए इस पे हमको बाबरी मस्जित नहीं मिली तो क्या सत्ता सार कुनाने काख़़ग पताने पे हमको सिटीजनशिप मिल जाएगी हमारा हिंदुस्तान है हम यहीं पे पैदा हुए और यहीं के मिट्टी में हम दफन होगे यहां बात हिंदु और मुस्लिम की नहीं है यहां बात कॉंस्टिशन की है आर्टिकल का नंबर 14 और 15 तोड़ा जा रहा है यहां जब बात बाबरी मज़द की थी तब हमने कुछ नहीं बोला लेकिन अब बात कॉंस्टिशन की है इंडिया कॉंस्टिशन तो टूट रहा है उसके लिए हम सब यहां है दूसरी बात यह है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे मोधी तीसे के पहले वो आके खुद उनकी डॉक्यमेंट दिखाए फिर अमें चार्जी से में विर्दन करूंगी कि वो आके पहले उनकी डॉक्यमेंट दिखाए उनकी तो रिजर्ट अगर मतलब 10-12 का अगर मिल जा आए तो वो सब क्या आतंगवादी है उस सब सब टेरिस्ट है हमें यह बात हिंदू और मुस्लिम की नहीं है आज मुस्लिम की वारी है कल किसी और अजब को टार्गेट किया जाएगा यही वक्त है हिंदू मुस्लिम से इसाइस सब को मिलके प्रटेस करना चाहिए क्योंके अजब करें दो हमें नहीं चाहिए अच्छे दिन सबी को खूल शामिल है यहां की मिट्टी में किसी के बाप का हिंदूस्तान थोड़ी है असल में यहां सब बिलकर रहने हिंदूस्तान तो सेटलर कुलत है हिंदू-मुस्लिम सुखिसाई सब आपस को भाई भाई है हिंदी है हम वतन ने हिंदू सिकाह हमारा थमगूल में इसकी एकल सिकाह हमारा और ताना शाही नहीं जालेगी यह देश में आने के लिए कहा जा रहा है पर इसे मुस्लिमों को नाम क्यों नहीं है जा रहा है यह सबसे बड़ा वेड़ा किया जा रहा है मुस्लिमों के साथ अगर निकालना है तो सभी करका वेड़ों करना है तो यह द्वारत देश है और इसमें एनर्पी और एंसमें नहीं चलेंगा और भारत सभी देश सब्सक्राइब कि यहां पर पोलते हैं कि हिंदु मुस्रिम भाई भाई जा पोलिटीक्स में सबको अनग करके रख रखा हैं स्बधों निकालो अगर हम निकालगे तो ताज मेल भी तोर सेन इनकलब इरकलाफ एनर्सी और कैप की भरपूर मुखालिफ़त करते हैं हम वोदी के किसी कानून को मानने की पाबंद नहीं है मोदी जी को चाहिए कि आपके रिटार्मेंट की एज हो गई है आप अपने घर पर जाकर आराम करें आराम करें आपका रेस्ट करने का वक्त आ गया है अरा मिंदुस्तान वाम लोचवारों के अपके देते हैं हम किस करा मिल जूनकर हित्टों मुस्रिमिशी खिसाई मिल जूनकर इस देश को एक बुलिस्तान बना देंगे नहीं चलेगी नहीं चलेगी माजी की भी नहीं चलेगी ताना शाही भी नहीं चलेगी सब मुसल्मारों के सामने मैं एक बात यह बताना चाहती हो कि हम सब एक है मोदी यह समझता है कि वो बहुत उंचा ही पर चला गया है और हम पस्त है लेकिन वो ये याद रख ले कि जलजलों से हिलती है उचाईया पस्तिया लेती है जब अंगराईया सबसे पहले जामिया के जो स्टूडंस है गली में जो मैं उनको सलाम करना चाहूं ही और जो मोदी जी की वज़े से उनने लेबलादिया में उसकर लड़कियों पर जो अत्याचार हो रहा है वहां पर भी उनके जो पढ़ाई से वह पढ़ रहे थे वहां से जाना पढ़ेंगा आवज बढ़ा थुड़ा आवज क्या पुरा साल खराब हो गया क्योंकि मोधी जी चात अब हमारे दिल में हैं हिंदोस्तान, एनर्सी, मुदाफाद, इनाषी का लवज अलफाज बता करें शारे गहाँ में दंग्या हो मोजी अमिर्शान ने भर करें उन्समानों को बद्राम कर रहे हैं लगवादर कुछ कुछ क्लाई नाथी चाह चोरें उन पर मर रहे हैं उनके जाना कोछ भर्टी करके जेना पर है पूलाइब पूलों से यह देश नौशन है। आज इस मुल्क के अंदर रहते हुए बहुत ज्यादा गर्व है। हम यह चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर development पर बात हो, यहाँ पर आसान शिक्षा पर बात हो, यहाँ पर जो corruption हो रहा है और जो जनाइम बहुत तेजी के साथ प्राइब है, हमारी पहनों और बेटियों की इज़ते खत्रे में हैं, तो इस तमाव के लिए इसे कवानी बनाए ज करते हैं, और हमारे पर्धान सिवत ने जो ही कहा है, और अपने बयान से पलेट गए हैं, तो उस पर भी हमको कोई खुशी नहीं है, बलके हम उन लोगों की खातिरों खड़े हुए हैं, कि जिनके पास कोई डॉक्मेंट का इससर नहीं है, और जो बहुत ज्यादा गडीब ह हैं, और इस मुल्को के कोई भी एनर्सी और सिये के हम लोग खिला पाएं, और हम यह रैली इसे निकाले हैं, कि हम मौदी जी ती, कुछ भी ताने शाही, कुछ भी चलने नहीं देंगे, हमने बच्पान से यह सुने हैं, यही सुनकर पलके पड़े हुए हैं, कि हिंदो मुस हम सब सह चुके, हम मुसलमान में बच्पल से यह सिपा जाता हैं, कि शांती सरो रो, शांती सरो, एकता सरो, मापा सरो, लेकिन आप अगर जब हमारी बारी आएंगी इसे इंडिया से बाहर निकालने की, तो हम किसी के ने सुनेंगे, एक एक औरत, जो कभी सिंतगी में तब नकडी में चलाई है, वो भी तलवार चलाईगी, देख लो! जावे तरी हिम्मत को, असलाम, असलाम! जो दर्वाजी की बात करें, जो डाकुमेंस की बात करें, जो खामुशी की बात करें, जो जुरत के खिलाव करें, जो हिमत के खिलाव करें, जो जामे के खिलाव करें, जो जामे के खिलाव करें, जो हिमत की खिलाव करें, जो जामे के खिलाव करें, जो हिमत की खिलाव करें, जामिया तरी जुल्णा को असलाफ जामिया तरी शुजात को असलाफ असलाफ अप नहीं चलेंगा NRC, NRC सियमी तोना ना प्रविया मैं NRC अर्वे जामिया तरी जी लगाए है, जी को हटा आती जी है, वह जी से काम का ही नहीं है, वह इंसान रिष्ट देने के काम का नहीं है, विरकल जी हटाएए उसके आगे से, फ्लीज मैं समसर रिक्वेस्ट करती हूँ और यह जो अभी रून निगा लगाई है इसका बायकाड कारती हूँ और सारे हमारी दित्पी मुसलिम भेहने हैं जितने भी आपरोस्थ नो का सब फर्टोपिकारती है अस दो हम सब एक है। हम सब नहीं चलेगी, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, कला कानून वापस लो, हिंदुस्तान हमारा है, हिंदुस्तान हमारा है, अगर आज NRC का विरोध नहीं किया गया, तो हर नागरिक को बाहर निकाल दिया जाएगा, चाहे वो इन, सिखो, बुद्धो, मुस्लिम को तो निकाला ही जा रहा है, सब भाई भैन मिलकर इसका, खिलाब आवाज उठाईए, NRC वापस लो, वापस लो, वापस लो, वापस लो, वापस लो, वापस लो.